Mayawati का राज्यसभा से इस्तीफा, दलितों पर अत्याचार और अपनी बात नहीं रखने का लगाया आरोप। आपको बता दें कि बसपा की खिसकती जमीन को बचाने के लिए पार्टी प्रमुख मायावती ने एक नया राजनीतिक दांव चला है। राष्ट्रपति चुनाव में भाजपा को दलित कार्ड से तिलमिलाई मायावती ने दलितों और अल्पसंख्यकों पर हमला के मुद्दे बनाकर मंगलवार को राज्यसभा से इस्तीफा दे दिया। अपने त्यागपत्र में उन्होंने कहा कि मैं दलित समाज से आती हूं और जब मैं अपने समाज की बात नहीं रख सकती हूं तो मेरे यहां होने का क्या लाभ। मंगलवार की सुबह विपक्ष तैयारी के साथ संसद में आया था। विपक्षी सांसद बैनर के साथ मौजूद थे। कार्यवाही शुरू होते ही सरकार पर आरोपों की झड़ी लगाने लगी। जवाब सरकारी पक्ष की ओर से भी आया। राज्यसभा में तब सनसनी फैली जब मायावती इस्तीफे की धमकी दे दी। दरअसल सहारनपुर दंगे के बाबत उपाध्यक्ष ने उन्हें कुछ मिनटों में भाषण खत्म करने को कहा। वक्त गुजरा तो घंटी बजाकर उन्होंने इसकी याद दिला गई। इस पर मायावती आपा खो बैठी। उन्होंने तैश में उप सभापति पर बरसते हुए कहा कि जब आप मुझे सदन में बोलने ही नहीं देते तो मैं इस्तीफा दे देती हूँ। उसी अंदाज में वह सदन छोड़कर चली गई। कांग्रेस और वाम दल के सदस्यों ने भी मायावती के साथ ही सदन छोड़ दिया। इसके बाद संसदीय कार्य राज्य मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री नहीं मुख्य मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि मायावती ने उपसभापति का अपमान किया है, जिसके लिए उन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए। बसपा प्रमुख ने विविध अपना इस्तीफा शाम को राज्यसभा के सभापति हामिद अंसारी को सौंप दिया। उन्होंने अपने इस्तीफे में कहा कि मैं शोषितों, मजदूरों, किसानों और खासकर दलितों के उत्पीड़न की बात सदन में रखना चाहती थी। सहारनपुर के शब्बीरपुर गांव में जो दलित उत्पीड़न हुआ, मैं उसकी बात उठाना चाहती थी, लेकिन सत्ता पक्ष के सभी लोगों एक साथ खड़े हो गए और मुझे बोलने का मौका नहीं दिया।